रोज़ की टेंशन होती है कि बच्चों की टिफ़िन में क्या दे, तो आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही इजी रेसिपी जिसे आप बहुत ही कम तेल में और कम चीज़ों से बना सकते हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगा। तो आज हम बना रहे हैं सूजी और पोहे का डोसा। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए हम सूजी लेते हैं। तो सूजी आप कोई भी ले सकते हैं, मोटी वाली, बारीक वाली, कोई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सूजी लिया है एक कप के करीब, जितना आपको बनाना हो आप ले सकते हैं। और सूजी को अब हम डालते हैं ग्राइंडर जार में, जितना बनाना था उसको हमने एक बर्तन में निकाल लिया है। और यहाँ पे हम डालते हैं इसको मिक्सी के जार में। तो यहाँ पे छोटा वाला जार है तो एक बार में एक कप तो हम डाल नहीं सकते हैं, तो यहाँ पे आधा हम डाल रहे हैं। और इसमें हम डाल देंगे दही। तो एक चम्मच यहाँ भर के हम दही डालेंगे। दही बिल्कुल भी खट्टी नहीं है। और यहाँ पे हमने पोहे को भिगो करके रखा था, कम से कम तीन चम्मच पोहा है, इसको हमने भिगो दिया था और अच्छी तरह से पोहा जो है फूल गया है। पोहे को भी इसमें हम डाल देते हैं और फिर जार में हम डालेंगे आधा गिलास पानी और फिर इसका हम पेस्ट बना लेंगे। प्लस मोड में चला करके फिर वैसे चलाएंगे तो यहाँ पे इसका एक फाइन सा पेस्ट बन जाएगा। यहाँ पे देखिए एक बार पिस गया तो इसको हम एक दूसरी कटोरी में डालते हैं और फिर जो बचा हुआ सूजी है उसको हम डालेंगे इसी जार में और फिर इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच दही और भी हम डाल देते हैं, क्योंकि दही जो है बिल्कुल भी खट्टी नहीं है। अगर खट्टी दही हो तो आप एक चम्मच ही डालें। यहाँ पे देखिए आधी चम्मच हमने इसमें भी दही डाल दी है और इसको भी हम पीस करके इसका बैटर तैयार कर लेते हैं। तो इतना पतला ही बैटर हमें बनाना है, ज़्यादा मोटा ना रहे और बहुत ज़्यादा पतला भी ना रहे। यहाँ पे देखिए बैटर जो है बन गया है। तो जो पोहे का थोड़े थोड़े टुकड़े हैं वो इसमें हैं, तो हमने जानबूझ के रखे हैं। आप चाहे तो इसको और भी फाइन इसका पेस्ट बना सकते हैं। यहाँ पे अब इसमें हम नमक डाल देते हैं। नमक डाल के इसको अच्छी तरह से फेंटते हुए मिक्स कर देते हैं। नमक स्वाद अनुसार आप डालिए। और नमक डालने के बाद अब हम लेते हैं पनीर के टुकड़े, बिल्कुल बारीक कटे हुए, प्याज, हरी मिर्च। अगर आपके पास पनीर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन पनीर तो ज़रूर ही डालिए, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। यहाँ पे एक प्याज को हमने बारीक काट लिया है और हरी मिर्च यहाँ पे तीन उबले हुए आलू है, इसको हमने छील करके रखा है। गैस पे हम चढ़ा देते हैं पैन, उसमें हम डालते हैं सरसों का तेल, थोड़ा सा डालेंगे। पहले आलू आलू को हमें फ्राई करना है। यहाँ पे तड़के में हम डाल देंगे जीरा। और जीरा डालने के बाद जब जीरा थोड़ा थोड़ा जल जाएगा तो इसको पैन में हम चला देते हैं। फिर हम हरी मिर्च डाल देते हैं। हरी मिर्च भी यहाँ जल गई है तो जो प्याज हमने काट करके रखे हैं पहले उसको हम डालेंगे। और प्याज को ज़्यादा नहीं गलाना है, थोड़ा सा केवल सॉफ्ट करना है। प्याज डालने के बाद इसको चलाते हुए प्याज को हम भून लेंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देते हैं और इसमें आलू डाल देते हैं एक मिनट बाद ही प्याज को चलाते हुए। और खड़े आलू डालने के बाद अब हम लेते हैं कांटे वाली चम्मच और इसको हम मैश कर लेते हैं। आप पहले भी मैश करके डाल सकते हैं या इसी में डालने के बाद आप मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पे कांटे वाले चम्मच से आलू को हमने मैश कर दिया है और साथ में हम पनीर भी डाल देते हैं। सभी चीज़ों को डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डाल देते हैं नमक, एक चुटकी गरम मसाला और यहाँ पे हम डालेंगे चिली फ्लेक्स, तीखा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं जितना आपको तीखा पसंद हो। हल्दी डालेंगे, एक चुटकी करीब हल्दी भी डाल देते हैं। और बस इतने ही मसाले को डालने के बाद आलू को और पनीर को अच्छी तरह से चला करके आलू और पनीर की फीलिंग तैयार कर लेते हैं, जिसे हम डोसे के अंदर डालेंगे। यहाँ पे पनीर को भी कुछ टुकड़े हम खड़े रहने देते हैं और कुछ को हम मैश कर देते हैं और जो आलू की गुठलियाँ हैं उसको भी हम तोड़ते जाते हैं। और यहाँ पे देखिए आलू की जो फीलिंग है बन करके तैयार है, नीचे पैन में लगने भी लगी है। बस इसको छुड़ाते हुए हमें चला लेना है। तो यहाँ पे देखिए आलू पनीर अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं, मसाले भी मिक्स हो गए हैं। तो गैस की फ्लेम को हम बंद करते हैं और गैस पे हम चढ़ा देते हैं नॉन स्टिक तवा। और तवा जब तक गर्म हो रहा है तब तक जो बैटर है इसको हम एक बार और भी फेंट लेते हैं। अब के पास अगर नींबू हो तो आधा नींबू भी आप डाल सकते हैं। यहाँ पे बैटर को हम करछी बैटर में डालते हैं और करछी से बैटर को हम चला देते हैं और लेते हैं आधा करछी बैटर। और पहले हम नॉन स्टिक तवे पे पानी से छींटा मारते हैं और छींटा मारने के बाद एक कपड़ा लेते हैं और उससे इसको हम पोंछ लेते हैं। और पोंछने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा हम डालेंगे ऑयल, ज़्यादा नहीं, एकदम दो तीन बूंद करीब हम ऑयल डालेंगे और इसको हम थोड़ी देर फैला देते हैं। और फैलाने के बाद लेते हैं करछी में बैटर और बस बीच में हम इसको डालेंगे ना तो ये अपने आप ही अपना शेप लेगा। बस थोड़ा सा अगर आपको लगे कि मोटा है बीच में तो इसे आप करछी से बराबर कर सकते हैं। वैसे तो ये अपना शेप वैसे ही ले लेता है। और बैटर डालने के बाद इसको अब हम ढक देते हैं और ढकने के बाद तीस सेकेंड बाद इसको हम हटाएंगे और ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगा देते हैं। तो अभी इसमें देखिए जाली वगैरह नहीं पड़े हैं, अभी दूसरी बार हम बनाएंगे तभी इसमें जाली पड़ेंगे और इसको हम दूसरी साइड पलट देते हैं। और यहाँ पे देखिए एक साइड से अच्छी तरह से सिक गया है, दूसरी साइड डालने के बाद फिर इसको हम ढक देते हैं और फिर ढक्कन हटाते हैं और इसको फिर उल्टे साइड हम पलट देते हैं। फिर जो ये आलू पनीर की फीलिंग है इसको हम बीच में रखते हैं और इसको हम रोल कर देते हैं। तो ये बीच में से फट गए थे क्योंकि नीचे गिर गई थी। और अभी हम दूसरा बना रहे हैं तो इसके ऊपर फिर पानी के छींटे मारेंगे, इसको अच्छी तरह से पोंछ लेंगे। अभी देखिए तेल वगैरह हम नहीं डालेंगे, बिना तेल के एक करछी हम बैटर इस पर डालते हैं और बैटर डालने के बाद इसको थोड़ा सा घुमा देते हैं और घुमाने के बाद इसको उसी तरह से हमें सेक लेना है। फिर इसको हम ढक देंगे और देखिए इसके अंदर कितने अच्छे जाली बने हैं। और ढकने के बाद इसके ऊपर फिर थोड़ा सा ऊपर से हम केवल ऑयल लगाएंगे और इसको हम उल्टे साइड दूसरी साइड पलट देते हैं। और पलटने के बाद फिर इसको हम दाबते हुए सेंक लेंगे और फिर इसको हम ढक देंगे ताकि अगर आप चाहें तो एक ही साइड सेक सकते हैं। बैटर को थोड़ा सा और पतला करके बड़ा कर लीजिए। यहाँ पे थोड़ा सा हमने बैटर को गाढ़ा रखा है और इसको थोड़ा सा मोटा ही हम रख रहे हैं। यहाँ पे इसको फिर दूसरी साइड हम पलट देते हैं, फिर ऊपर से आलू की फीलिंग हम लगा देते हैं। यहाँ पे देखिए दो तीन चम्मच आलू की फीलिंग रखिए भर भर के, जिससे कि खाने में और भी टेस्टी लगे। और बस इसको आलू की फीलिंग रखने के बाद अच्छी तरह से बस हमें सेट कर देना है। और सेट करने के बाद इसको एक साइड से हम दूसरी साइड फोल्ड कर देंगे, बीच में से फोल्ड कर लेना है। तो अभी इसको थोड़ी देर हमने ढक दिया था, आलू की फीलिंग रखने के बाद भी हमने ढक दिया था, ज़्यादा नहीं दस से बीस सेकेंड। और फिर इसको ढक्कन हटाते हैं और इसको हम दूसरी साइड फोल्ड कर देते हैं।
यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ये फोल्ड हो जाता है और यहाँ पे मज़ेदार सा ये नाश्ता बन गया है सूजी आलू का। और इसी तरीके से जितना भी हम बना करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए बन करके बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही चटपटा भी है। बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगा, बच्चे हो या बड़े हो सभी बड़े चाव से खाएंगे। तो आप लोग एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।